हर साल की तरह साल वी सीम शिवरा सिंग चो अपनी धरम पतनी साधना सिंग के साथ त्यावार बनाने यहां आ चुके हैं परंपरा निभाते हुए वो धंतेरस की खरीदारी करने निकले हैं कहा जाता है कि धंतेरस पे खरीदारी करना बहुती शुब माना जाता है धातु की खरीदारी हो या कैसी भी खरीदारी हो सोने की खरीदारी हो उसको शुब माना जाता है जैसे कि आप देख सकते हैं अगरवाल जॉयलर्स पे हम खड़े रोशनपुरा चौराय के अगरवाल जॉयलर्स पे यहां मौजूद है यहां मुक्यमंदी शिवरा सिंग चाहन धंतेरस की खरीदारी करने पहुंचे हैं अपनी धरम पतनी चादना सिंग के साथ चांदी के सिक्के की खरीदारी उन्होंने करी है उसकी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं कि इस वक्त धंतेरस पे धादू का खरीदारी करना बहुत ही शुब माना जाता है चलिए बाई सब्सक्राइब बहुत अच्छी तयारी है और अभी हम लोग अगरवाल जोईलर साय है और हम लोगने चांदी का सिक्का लिया है तो देखा आपने अभी मुख्यमंत्री शिवरासिंग चौहान हर साल की तरह परवा निभाते हुए पिछले साल वो पूर मुख्यमंत्री के तौर पर यहां आये थे और उन्होंने धातू की खरीदारी करी थी तेकिन इस साल तो इस वक्त प्रदेश अधिक बीडी शर्मा अभी यहां मौजूद हैं हम आपको दिखाते हैं वो भी धंतेरस के खरीदारी करने पहुचे हैं अभी आपको हमने दिखा है मुख्यमंत्री शिवरासिंग चौहान यहां थे उप्चौनाओ जीतने के बाद आपको बताते कि मद्रदेश में बीजेपी के 27 सरकार बन चुकी है और ऐसे में यह दिवाली सीव शिवराज के लिए भी बेहत खास है यह एक्स्क्लूसिफ तस्वीरें आप देख रहे हैं इस वक्ट डिन न्यूस पर शिवरासिंग चौहान धंतेरस के मौके पर खरीदारी करने चांदी का सिक्का इनोंने खरीदा है अब बर्तन खरीदने के लिए वह आगे बढ़ रहे हैं बर्तन खरीदने जाएंगे बर्तन जी पता क्या ले आए बदा खरीदा नहीं है क्योंकि हमारे फादर इनलौ नहीं रहे तो हमने सिर्फ कटोरी लिए चांदी की भोग के लिए लड़ू को पाल के और चांदी की एक थाली लिए बस इतना ही लिए आप सबको बहुत-बहुत सारी शुपकामना है और आप सबकी दीपावली खूब उतसफ से खुशी से सम्मत पन्नता से सबसे भरी हो यही मेरी कामना है आप सबको प्रदेश अदेख बीडी शर्मा ने भी खरीदारी करी है यहां पर आये थे जोलर्स की दुकान पर उन्होंने भी चांदी का सिक्का खरीदा है तो चलिए आपको और आगे लेच चलते हैं हमारे साथ अभी मौजूद है शिवराव सिंग चोहान अभी बरतन की दुकान पर सिर्वाश सिंग चोहान की अपनी धरम पर ने भी मौजूद है हमारे सब्सका नाम लेकर के तुछ पता दी का